नमस्कार दोस्तों, आजकल चल रहा है Heart Attack का दौरा। आज टीवी खोलिए, खाली Heart Attack के बारे में बात आ रहा है। और जब भी कोई हस्ती Heart Attack से मारा जाता है तब लोग जग जाते हैं। और इस वक्त मेरे पास एक क्वेश्चन आता था कि डॉक्टर साहब, Heart Attack करने के लिए Worst food कौन से होते हैं? तो मैंने छः फूड निकाले हैं जो वर्स्ट है Heart Attack के हिसाब से, और वो छः फूड आपको जानकारी होनी चाहिए। सबसे ख़राब है रेड मीट, उसमें मटन, पॉर्क, बीफ ये सारी आती है। मतलब कोई भी तरह की जो रेड मीट होती है उसमें कोलेस्ट्रॉल भरा हुआ होता है और उसमें ट्राइग्लिसराइड भी होती है और वो सैचुरेटेड फॉर्म में होती है, तो वो सबसे वर्स्ट है। तो जो भी आप रेड मीट खाते हैं वो सबको ही समझ जाएं कि ये बहुत ख़राब है हार्ट के हिसाब से। दूसरा नंबर आता है अंडे का यॉक, अंडे का जो बीच का पोर्शन है येलो वाला, वो सबसे ख़राब है। उसमें कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा होता है। 100 ग्राम में करीब 300 मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल होता है। एक दिन में हम लोग चाहते हैं 5 मिलीग्राम 10 मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल एक आदमी का जाए और उसमें 300 मिलीग्राम कोलेस्ट्रॉल होती है। इसलिए याद रखिएगा, अंडे का पीला पोर्शन आप नहीं खा सकते, सफ़ेद ही खा सकते हैं। तीसरा वर्स्ट खाना है घी और बटर। आपको मालूम है घी और बटर में क्या बात है, ये दोनों एनिमल फूड है। कोलेस्ट्रॉल सिर्फ एनिमल फूड में होता है और इसलिए घी और बटर में कोलेस्ट्रॉल भी होता है और तेल तो होता ही है, उसका ट्राइग्लिसराइड तो है ही है। और ये दोनों हार्ट के लिए बहुत ख़तरनाक है, ब्लॉकेज बढ़ाता रहता है, इसमें कोलेस्ट्रॉल भी है, ट्राइग्लिसराइड भी है, तो ये दोनों बहुत ख़राब है। लोगों को हमने देखा बहुत सारे लोग जो घी बहुत साल से खाते हैं वो घी को बड़ा प्यार करते हैं, बोलते हैं घी तो अच्छा होता है। अच्छा, कभी कभी बोलते थे देसी गाय का घी, अरे भाई घी तो घी होता है, चाहे कैसे भी कौन से दूध से भी बना लें। तो ये बात आपको याद रखना है। चौथा है फ्राइड फूड। जितने भी तले हुए चीज़ें हैं, आज आपको मालूम है तला हुआ, आप कहीं भी रास्ते में जाइए तले हुए चीज़ मिलते जा रहे हैं और वो बहुत सारे लोग खा रहे हैं। आपको मैं बता दूं 30% डेथ्स आज हार्ट की बीमारी Heart Attack से हो रही है। तो इसलिए तले हुए चीज़ को आप डेफिनेटली अवॉइड करिए। पांचवा चीज़ है आइसक्रीम्स। ये जो आइसक्रीम होता है, आपको मालूम है इसका जो क्रीम होता है, जो बाज़ारों में आइसक्रीम मिलता है उसमें जो क्रीम होता है फुल ऑफ कोलेस्ट्रॉल है, कंसनट्रेटेड कोलेस्ट्रॉल है और उसमें फैट भी होता है। तो इसलिए आइसक्रीम्स को भी हम लोग खतरनाक के कैटेगरी में रख सकते हैं। और लास्ट आता है जो हमारी बहुत पॉपुलर फूड है, केक, पेस्ट्रीज़ और ये जितने कुकीज़ हैं, आपको मालूम है इसमें 40% से 60% तक फैट होता है। और ये तीनों चीज़ केक, पेस्ट्रीज़ और कुकीज़ जो है बड़े लोग बड़े चाह से खाते हैं और ये Heart Attack को लीड करता है। आजकल हमने देखा है लोग 20-20 साल में Heart Attack लेके आते हैं, 25 साल में Heart Attack लेके आते हैं। मेरे पास उस दिन एक लेडी आई थी, मैं बोला आपके पिताजी को लेके आओ, उन्होंने बोला नहीं पिताजी नहीं, मैं ही हार्ट का पेशेंट हूँ। मैं बोला यार आप खुद हो गए। बोला मैं बहुत कुकीज़ और पेस्ट्रीज़ खाता था। तो आप याद रखिएगा, ये छः फूड याद रखिएगा और इनको खाना से रोक लीजिए अगर आपको हार्ट से अपने आप को बचाना है। और हर दिन आधा घंटा वॉक कीजिए, योग कीजिए और अपनी कोलेस्ट्रॉल लेवल ब्लड में ज़रूर चेक कराइए। तो आज यहीं पे रोकते हैं। इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर कीजिए, क्या मालूम हज़ारों लोगों का Heart Attack से हम रोक सकते हैं। और ये छः Worst food आपको बताया, आगे छः बेस्ट फूड भी बताने वाला हूँ। Thank you so much. आपको मैं बता दूं, मेरा नाम dr. bimal chhajer है। हार्ट का ट्रीटमेंट करते हैं हम लोग। हम लोग एक ज़ीरो ऑयल कुकिंग करके एक कुकिंग मेथड भी बनाए हैं। और आज क्योंकि अभी वर्ल्ड nutrition वीक चल रहा है, हम चाहते हैं आप ज़ीरो ऑयल का खाना खाइए और उसके लिए आप हमारी चैनल है ज़ीरो ऑयल कुकिंग चैनल, उसमें ज़रूर जाइए। और हम लोग उसमें बहुत सारे वीडियोस डाले हैं बिना ऑयल का खाना कैसे बने, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, मिलते हैं फिर से।